तो अगर आपको फ्री का revenant minion चाहिए तो इस वीडियो को पूरा देखना। सो यो व्हाट्सअप गाइस, क्या हाल चाल है, आप सभी को दिल से welcome करते हैं craftersmc Skyblock के एक और न्यू वाले वीडियो में। इस वाले वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ आप पर डे तीन लाख तक कैसे कमा सकते हो। यस गाइस, अगर आपको फ्री में पैसा कमाना है तो कैसे कमा सकते हो। कुछ कुछ टिप्स एंड ट्रिक है जो कि ऑब्वियसली वन टाइम आपको ग्राइंड करना होगा और इसके बाद हर डे आपको तीन लाख जो है वो देंगे। मिनियन वगैरह से भी आप कमा सकते हो। मिनियन से क्या होता है कि आपको सेल करना होता है वो आइटम को, उसके बाद वो मनी वगैरह आप बैंक में रखोगे। लेकिन ये एक ऐसा आइटम है, ये एक ऐसा चीज़ है वो डायरेक्ट आपके अकाउंट पर चला जाएगा। वो कौन सा है इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं। सो रिसेंट यहाँ पर कुछ दिनों पहले ही जस्ट craftersmc में अपडेट आया, तो इस अपडेट में हम लोग बैंक वगैरह जो है वो अपग्रेड कर सकते हैं। सो यहाँ पर आज हम लोग बैंक अपग्रेड करेंगे, इसके साथ ही मनी मेकिंग का कुछ टिप्स एंड ट्रिक, और साथ ही साथ बहुत सारे बंदे मुझे हेल्प मांगते हैं टी फोर के लिए। तो यस गाइज, मैं आपको आज दिखाने वाला हूँ क्या मैं सच में टी फोर कर सकता हूँ या फिर गाइज नहीं, क्योंकि मैं बहुत सारे भाइयों को बोला हूँ यार मैं ओनली T3 try किया हूँ, टी फोर नहीं ट्राई किया हूँ। तो इस वीडियो में हम लोग बैंक अपग्रेड करेंगे, बात करेंगे कैसे मनी मेकिंग कर सकते हैं, और साथ ही साथ गाइज हम लोग टी फोर भी सोलो करने वाले हैं। देखने वाले हैं गाइज कि क्या मुझे और ढेर सारा मेहनत लगने वाला है। ये सारा ये जो अभी मैं Mastiff Armour पहना हूँ, इस आर्मर से क्या मैं टी फोर सकूँगा या फिर गाइस नहीं सकूँगा। तो यहाँ पर बहुत सारे बंदे जो हैं वो आए हुए थे और वो कुछ कुछ चीज़ें जो है वो मुझसे मांग रहे थे। ओके, तो अभी मैं वुल्फ स्लेयर फोर पर हूँ, मुझे फाइव करना होगा, उसके बाद सिक्स में जाके मुझे मस्त वाला एक स्वॉर्ड मिलने वाला है। अभी मैं फाइव की बात करूँ तो यहाँ पर वाइड टूवा नाम का एक रेसिपी मिलता है, ये अच्छा आइटम है। रेड क्लो आर्टिफैक्ट भी आपका डैमेज बढ़ाता है, तो अगर आप डैमेज रिलेटेड कुछ आइटम खोज रहे थे तो देखो गाइज मैं आपको बता देना चाहता हूँ, अगर आप आर्टिफैक्ट बनाते हो रेड क्लो आर्टिफैक्ट तो गाइज कहीं ना कहीं आपका डैमेज इंक्रीज होगा। तो यस गाइज, ये आप एक चीज़ कंसिडर कर लेना। इसके अलावा बाकी आप वुल्फ स्लेयर करोगे या फिर zombie स्लेयर तो भी आपका क्रिटिकल डैमेज जो है वो धीरे धीरे एक एक करके हर एक स्लेयर पर जो है वो बढ़ते ही जाता है। तो अभी हम लोग बात करने वाले हैं बैंक के लिए। उसके लिए मुझे यहाँ पर चाहिए होगा इंचांटेड गोल्ड ब्लॉक और साथ ही साथ गाइज पाँच मिलियन। इसके बाद मेरा जो बैंक है प्रोफाइल, इसे मैं अपग्रेड कर सकता हूँ। कितना इंचांटेड गोल्ड ब्लॉक चाहिए होगा? मुझे चाहिए होंगे दस इंचांटेड गोल्ड ब्लॉक। ओके, तो it means कहीं ना कहीं मुझे ये गोल्ड ब्लॉक खरीदने के लिए दो मिलियन या फिर 2.5 मिलियन के अप्रोक्स जो है वो पैसे जाने वाला है, या फिर तीन मिलियन, देखते हैं कितना जाएगा। और साथ ही साथ प्लस और पाँच मिलियन मुझे चाहिए होंगे, क्योंकि गैस मुझे बैंक अपग्रेड करना होगा। देखो गैस एक बार मैं अपग्रेड कर लिया, इसके बाद मैं मनी वगैरह अगर स्टोर करूँगा तो इससे क्या होगा कि जो इंटरेस्ट वगैरह मिलता है, मैं आप सभी भाइयों का मैं ट्राई करूँगा गैस बीच बीच में गिव अवे जो है वो करते रहूँ। बाकी तो गैस अभी गिव अवे स्टार्ट हो गया है। सो जो भी बंदे गिव अवे, मैं अभी जस्ट थोड़ी देर पहले आपको बोला था रेवेनेंट मिनियन का give away, so please guys आप डिस्कॉर्ड ज्वाइन कर लो, वहाँ पर आपको फ्री का रेवेनेंट मिनियन मिलने वाला है। अभी जस्ट मैं गिव अवे स्टार्ट करने वाला हूँ, तो जस्ट आपको वहाँ पर वन क्लिक करना है और इसके बाद आप गिव अवे विनर हो सकते हैं। आप में से कोई भी बंदा हो सकता है। तो मैं ट्राई करता हूँ, देखता हूँ गाइज मेरे पास कितना रेवेनेंट मिनियन है बैकअप के हिसाब से। मैं एक या फिर दो रेवेनेंट मिनियन गाइज यहाँ पर गिव अवे करने वाला हूँ। तो जल्दी से अभी का अभी गाइज आप लोग डिस्कॉर्ड ज्वाइन कर लो और तुरंत गाइज यहाँ पर आप रेवेनेंट मिनियन जो है वो फ्री में पा सकते हो। अगर आपको और ढेर सारा आइटम चाहिए, अच्छे अच्छे आइटम जो कि मैं अभी अपकमिंग दिनों में करने वाला हूँ, तो इसके लिए आपको डिस्कॉर्ड पर एक्टिव रहना होगा। जस्ट आपको मैसेज देखना होगा डिस्कॉर्ड गिव अवे सेक्शन पर, आप वहाँ पर बस वन क्लिक करना और फ्री में गाइस जो भी गिव अवे चल रहा होगा वो आप बंदे जो हैं वो आप पा सकते हो। तो यहाँ हम लोग क्या करेंगे, जल्दी से इंचांटेड गोल्ड ब्लॉक जो है वो खरीद लेते हैं, क्योंकि हमें यहाँ पर बैंक अपग्रेड करना होगा। इसके अलावा हम लोगों के पास कोई ऑप्शंस नहीं है। ओके, अगर करेंगे तो बेसली गाइस फ़ायदा होगा, हम लोग ज़्यादा मनी वगैरह रख सकते हैं। अभी जैसे आप सभी लोगों लोगों को तो पता ही होगा मेरे बैंक में 50 मिलियन हो चुके हैं, जो कि ये मैक्स है। इसके अलावा अगर 50 मिलियन अगर मैक्स हो जाते तो आपको इंटरेस्ट वगैरह भी जो है वो कहीं ना कहीं आ, मिलेगा, लेकिन अगर आप उससे क्रॉस कर जाते हो तो आपको इंटरेस्ट रेट जो है वो बढ़ जाता है। तो यस गाइज ये मेरे लिए अच्छी बात होगी। सो मैं क्या करूँगा कि इस बैंक को मैं अपग्रेड करूँगा। जब मैं अपग्रेड करूँगा तो ध्यान रहे गाइज, अगर आप अपग्रेड करना चाहते हैं तो आपका जो यहाँ पर गोल्ड इंगट, ओके इंगट की मैं बात करूँ, उसका कलेक्शन दो लाख पचास हज़ार कम से कम होना चाहिए, तब ये आप बैंक को अपग्रेड कर सकते हो। अगर आपका नहीं है तो सबसे पहले तो आपको गोल्ड कलेक्शन अनलॉक करने होंगे। इसके बाद प्राइस की बात करूं कितना लगेंगे, तो सबसे पहले तो आपको 10 इंचांटेड गोल्ड ब्लॉक लगेंगे और 5 मिलियन जो है वो पैसे real money mean sorry in game money जो है वो लगने वाले हैं। तो आप बस यहाँ पर ये सब का यूज़ करते हुए अपग्रेड कर सकते हो। सो लेट्स गो, हम लोग यहाँ पर सब गोल्ड ब्लॉक जो है इंचांटेड वो खरीद लिए हैं पाँच मिलियन करके। हम लोग जस्ट कुछ नहीं करना है, बैंक अपग्रेड पर आपको क्लिक कर देना होगा, ये बैंक तुरंत अपग्रेड हो जाएगा एक्सक्लूसिव पर। ध्यान रहेगा ये एक बेसिक बैंक था, इसे हम लोग एक्सक्लूसिव बना रहे हैं। और अगर आपका में ऑप्शन नहीं आ रहा है बैंक अपग्रेड्स का, सो प्लीज़ दो चीज़ ध्यान देना जो कि बंदे हो सकता है कंफ्यूज होंगे। सबसे पहले तो आप कुछ ट्रांजैक्शन करो, कुछ पैसा निकालो बैंक से, सो होपफुली यहाँ पर बैंक अपग्रेड आ जाए। अगर नहीं आता है सो फिर एक और लास्ट ऑप्शन है, वो है गाइज जो मैं अभी बोला आपको, गोल्ड इंगट का जो कलेक्शन है वो आपको कहीं ना कहीं अनलॉक करना होगा। मुझे लगता है ये ऐसा तो नहीं होना चाहिए, आपको बैंक अपग्रेड दिख जाना चाहिए। जस्ट एक ट्रांजैक्शन करना, कुछ भी पैसा निकालना, कुछ भी जमा करना, इसके बाद आपका बैंक अपग्रेड जो है वो दिखना चालू हो जाएगा। तो यहाँ पर अब हम लोगों का बैंक अपग्रेड हो चुका है एक्सक्लूसिव पर, और अभी हम लोग मैक्स मनी जो है वो रख सकते हैं सौ मिलियन। सौ मिलियन काफ़ी ज़्यादा हाई होता है और हमें इंटरेस्ट गाइस तीन लाख पर डे मिलने वाला है। तो तीन लाख ऑब्वियसली जैसे कि मैं बोला अगर गिव अवे वगैरह आप सभी भाइयों का हेल्प करूँगा तो हो जाएगा। तो देखो यहाँ पर दिक्कत ये है कि अभी सौ मिलियन तो मेरे नहीं होंगे, धीरे धीरे हम लोगों को ग्राइंड करना होगा, उसी के बाद ही हम लोगों का सौ मिलियन होगा। बाय द वे गाइस मैं अपना यहाँ पर Skyblock पर अपने आइलैंड पर हम लोग लगा चुके हैं ब्लेज मिनियन, जो कि हाई रेट होता है ब्लेज मिनियन का। आप चाहे तो ये यूज कर सकते हैं। मेरे पास कोई मिनियन एक्स्ट्रा और नहीं है ब्लेज का, सो प्लीज़ मुझसे ब्लेज मिनियन वगैरह मत मांगना। इससे पहले भाई मुझे लगता है मैं पचास से सौ ब्लेज मिनियन का गिव अवे ऑलरेडी कर चुका हूँ, जो बंदे पुराने हैं उनको पता होगा। सो हम लोग यहाँ पर कुछ नहीं, जल्दी से वुल्फ स्लेयर फोर जो है वो एक्टिवेट करते हैं और इसके बाद हम लोग चलते हैं जस्ट विलेज के आगे सामने वाला जो यहाँ पर है ना वुल्फ वाला रुइंस एरिया, रुइंस पर हम लोग चलते हैं। यहाँ पर आपको लो लेवल के वुल्फ देखने को मिल जाएंगे। सो अगर आपको नॉर्मल यहाँ पर मारना है तो आप यहाँ पर जा सकते हैं, या फिर आप चाहे तो हॉलिंग वाला एक केब आता है द पार्क पर, फास्ट ट्रेवल आप जब करोगे ना तो आपको देखने को मिलेगा, वहाँ पर भी आप जाके कर सकते हैं। तो हम लोग क्या करने वाले हैं, कुछ यहाँ पर मार रहे हैं और उसके बाद हॉलिंग केब पर जाएंगे। तो मैं क्या सोच रहा हूँ, जल्दी से हम लोग फास्ट ट्रेवल करते हुए हॉलिंग केब जाएंगे, वहाँ जस्ट कलेक्शन कंप्लीट होना रहेगा और हम लोग यहाँ आ जाएंगे। देखो यहाँ होता क्या है कि नॉर्मल 250 के वुल्फ आपको कम डैमेज देखने को मिलेंगे, जो एक्स्ट्रा डैमेज मिलेगा। और वहाँ क्या होगा कि अगर बॉस डैमेज दे रहा है प्लस पाँच छः सात हज़ार के अगर वुल्फ डैमेज देंगे तो कहीं ना कहीं आपका हेल्थ जल्दी घटेगा। बाय द वे मैं अभी तक सोलो ट्राई नहीं किया हूँ टी फोर, तो मुझे कोई आइडिया नहीं है। हो सकता है गाइस मैं एक बार में मर जाऊँ, सॉरी मतलब कि मैं नहीं सकूँ। सो मुझे कहीं ना कहीं यहाँ पर एक बार ट्राई करना होगा तो मुझे भी आइडिया हो जाएगा कि सही में मेरे से हो पाएगा टी फोर या फिर गाइस नहीं हो पाएगा। अगर नहीं हो पाएगा तो ऑब्वियसली स्वॉर्ड वगैरह तो मुझे अच्छा चाहिए होगा तभी हो पाएगा, वरना पॉसिबल नहीं है। तो हम लोग यहाँ पर थोड़ा देर कलेक्शन किए और इसके बाद हम लोग यहाँ से निकलते हैं हॉलिंग वाला केव। ध्यान रहे आपको द फास्ट ट्रेवल वाला ऑप्शन पर जाके यहाँ पर आपको द पार्क जाना है और इसके बाद आपको हॉलिंग केव देखने को मिल जाएगा। इसके बाद आप यहाँ पर से ये जो 6000 7000 के आपको वुल्फ देखने को मिल रहे हैं, इनको आपको डैमेज देके जल्दी किल करना होगा। बट इसमें भी थोड़ा सा मेहनत लगता ही है। मीन्स अगर मैं नॉर्मल एक एवरेज रेट बताऊं वहाँ पर रुइंस से, रुइंस में मान लो आपको कलेक्शन कंप्लीट करने में दो मिनट लग रहे हैं वुल्फ का, जितने भी में भी बॉस स्पॉन होता है, तो यहाँ पर आप आओगे तो one minute and thirty second लगेंगे। तो पूरा शॉर्ट टाइम तो नहीं है, लेकिन थोड़ा समय आपका यहाँ पर बच जाता है। यहाँ पर जल्दी जल्दी आपको वुल्फ देखने को मिल जाएंगे। तो हम लोग क्या करते हैं, जल्दी जल्दी करते हैं। जस्ट गाइज मैं यहाँ पर कलेक्शन अनलॉक करता हूँ और फिर गाइज आपको बताता हूँ, मतलब कि बॉस जस्ट स्पॉन होना रहेगा और फिर मैं बताता हूँ। ओके, सो यहाँ हुआ क्या कि आ, ये जो कलेक्शन था 131 का कलेक्शन था और जैसे मैं 129 किया भाई मेरा बॉस स्पॉन हो गया। मुझे पता नहीं था, मुझे लगा 130 होगा उसके बाद बॉस स्पॉन होगा, बट यहाँ अनफॉर्चुनेटली पहला तो ये मेरा डिसएडवांटेज हुआ कि मुझे यहाँ पर बॉस स्पॉन नहीं करवाना चाहिए था। बाय द वे गाइज यहाँ पर मैं मार रहा हूँ वुल्फ का बॉस को, लेकिन मेरा डैमेज धीरे धीरे कहीं ना कहीं घट रहा है। सो मुझे लगता है कहीं ना कहीं एक समय ऐसा आए, आएगा कि ये जो यहाँ पर सोलह हज़ार का हेल्थ है धीरे धीरे घटते घटते गाइज जीरो हो जाएगा और शायद से गाइज मैं मर जाऊँगा। लेकिन दिक्कत यहाँ पर एक और चीज़ की भी हो सकती है, जैसे ही यहाँ पर कुछ लेट, अभी तो ये सोलो एक को मैं मार रहा हूँ, अभी कुछ सेकंड के बाद ये अपने छोटे छोटे बहुत सारे वुल्फ को बुलाएगा और एक साथ वो सब मुझ पर अटैक करेंगे। तो उससे अगर आप बच गए तो आप आराम से सरवाइव कर सकते हो और बॉस को मार सकते हो। लेकिन अभी तक स्पॉन नहीं हुआ है, देखते हैं जैसे ही स्पॉन होगा पता चल जाएगा कि मैं मरूंगा या फिर जिंदा रहूंगा। ऑल राइट गाइज, यहाँ पर भाई स्पॉन हो चुका है। अब हुआ क्या, यहाँ पर देखो ये सारे वुल्फ जो है मुझे धक्का देके साइड कर दे। इट मीन्स गाइज मेरा लगता है मरना तय हो चुका है। कोई बात नहीं, देखते हैं भाई यहाँ पर। अब देखो कोई एक जगह पर अगर आप स्थिर रहते हो तो हेल्थ धीरे धीरे घटता है। अगर आपको कोई पीछे से यहाँ पर दौड़ा दौड़ा के आपको डैमेज दे रहा है सो आप जल्दी आपका डैमेज बहुत जल्दी जो है आपका हेल्थ घटने वाला है। So I am really sorry, unfortunately यहाँ पर मैं टी फोर सोलो नहीं कर सकता हूँ। सो जो भी बंदे को हेल्प चाहिए था टी फोर के लिए, सो मैं आपको टी फोर नहीं करवा सकता हूँ। आई एम सॉरी गाइज, मैं ओनली टी थ्री करवा सकता हूँ। टी थ्री सोलो गाइज मैं कर देता हूँ। सो टी थ्री के लिए ज़रूर बोलना, टी थ्री वुल्फ और टी फोर zombie. जल्द ही गाइस हम लोग टी फोर वुल्फ भी करने वाले हैं, लेकिन धीरे धीरे मुझे मेहनत करना पड़ेगा तभी जाके पॉसिबल है। बाय द वे गाइस यहाँ पर अगर आप बैंक अपग्रेड कर सकते हो तो कर लेना, लेकिन अगर आप करते हो तो तीन लाख पर डे जो है वो आप पैसा कमा सकते हो। ये पैसा गाइस बहुत बड़ा है, तीन लाख पर डे फ्री का। बाकी आप मिनियंस वगैरह या कुछ कुछ और कर करके तो वो कमा ही सकते हो। तो यस, आप चाहे तो गाइस पर डे वन मिलियन भी कमा सकते हो। बहुत सारे वैसे भाई हैं ऑब्वियसली वन मिलियन कमाते होंगे, लेकिन एक एक मैं मेथड आपको बता रहा हूँ जिससे आप कहीं ना कहीं अभी अगर आप बैंक अपग्रेड तक नहीं भी पहुँचे हो तो आपके माइंड में एक चीज़ आया होगा कि नहीं भाई, एक अगर हमारे पास एक और ऑप्शन है कि बैंक अपग्रेड करेंगे तो भी हम लोग मनी वगैरह इंटरेस्ट वगैरह ज़्यादा पा सकते हैं। इनडायरेक्टली बोले तो ग्राइंड तो करना ही होगा, बट गाइज ये ये चीज़ें जो है वो ऑप्शन है। मैं उसके बाद डैमेज कैसे बढ़ाएं आर्टिफैक्ट के बारे में भी बताया, तो आप चाहे तो आर्टिफैक्ट भी बना सकते हैं, इससे भी आपका डैमेज परसेंट जो है वो यहाँ पर बढ़ जाता है। होपफुली आशा करते हैं गाइज यहाँ पर मनी मेकिंग और जिसको भी revenant minion चाहिए जाओ डिस्कॉर्ड ज्वाइन करो, और गिव अवे सेक्शन पर एक आया होगा, जस्ट अभी मैं स्टार्ट करने वाला हूँ, तो जस्ट आपको पार्टिसिपेट लेना है, आपको फ्री का गाइज revenant minion मिलने वाला है। बाकी ये वीडियो कैसे लगा आप मुझे लाइक और कमेंट करके ज़रूर बताना। चलो गाइस मिलते हैं इसी तरीके के और भी बेहतरीन एकदम ज़बरदस्त जहर वाले वीडियोज़ के साथ। अभी के लिए good bye and love you all.